मछली पालन के काम में पोटेशियम परमैंगनेट की एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है और समय समय पर इसका हमें स्प्रे या इसको अपने तालाब में मिलाते रहना चाहिए। क्योंकि सबसे मुख्य कारण इसका ये है कि जब भी मछलियों की त्वचा पर आ, उनकी स्किन पर आ, कुछ एक ख़ास परत जम जाती काई जैसी जो दिखती है और ख़ास तौर पर जब मौसम का परिवर्तन होता है तब ये समस्या शुरू हो जाती है। तो इसके उपचार के लिए आप जो है अपने तालाब में पोटेशियम परमैंगनेट का स्प्रे कर सकते हैं। जिस प्रकार से हम कर रहे हैं हालाँकि ये सबका अपना अपना तरीका होता है डालने का। हमारा ये तरीका है जिस प्रकार हम फ़सलों में आ, अपनी कीटनाशक दवाएँ या उनके उर्वरक इसका स्प्रे करते हैं उसी प्रकार हमने उसी मशीन से जो है हमारे तालाब में आ, ये पोटेशियम परमैंगनेट पीपी का जो है छिड़काव करने का प्रयास किया है और काफ़ी हद तक ये बहुत अच्छी तरीके से मिल जाता है, चारों तरफ़ से एक जैसा चला जाता है। सबके अपने अपने तरीके लेकिन का, करने का उद्देश्य सबका एक ही रहता है। तो इसकी जो दाम की बात करेंगे तो ये ज़्यादा महँगा भी नहीं आता है। अब 20 ग्राम का जो पैकेट रहता है वो बीस रुपये का मात्र आता है। तो ये ज़्यादा भी आपको ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं पड़ता और फंगस को भी ये दूर करता है। और साथ में पीएच मान जो होता है हमारे पानी का हमारे तालाब के अंदर जो पानी होता है उसका पीएच लेवल भी मेंटेन करता है दोस्तों। अब बात करते हैं कि मछलियों को किसी भी प्रकार की अगर बीमारी लगती है तो हम प्राथमिक उपचार के रूप में भी हम इस पीपी का उपयोग या स्प्रे कर सकते हैं अच्छे से हम अपने तालाब में। अच्छा तालाब की कितनी गहराई है और कितना उसका आकार है और कितनी क्वांटिटी में हमने उसमें मछलियों के बीज डाले हैं तो इसके आधार पर ही उसकी जो मात्रा तय की जाती है कि कितनी मात्रा में हमको इसको डालना है दोस्तों। तो वैसे तो अगर हम देखें तो एक किलोग्राम जो है पोटेशियम परमैंगनेट में एक हज़ार लीटर पानी मिलाकर जो है आप एक एकड़ के तालाब में जो है दो किलोग्राम लगता है। तो दो हज़ार लीटर पानी में मिला करके आप पीपी को घोल सकते हैं। और मछली को जब हम स्थानांतरण करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं, तो उस समय भी पीपी के घोल में पहले उसको डालें और उसके बाद ही जो है आप तालाब में मछलियों को फिर आप जो है डाल सकते हैं। इससे क्या है, किसी प्रकार की कोई बीमारी उनको नहीं लगती है, क्योंकि वो जहाँ से आती हैं वहाँ अगर कोई बीमारी होती भी है तो पीपी के घोल में डालने से पहले आ, उसमें ये बीमारियाँ चली जाती हैं। तो जीरा मछली के साथ जितने भी बैक्टीरिया होंगे वो बीमारियाँ भी आ, दूर हो जाएँगी। तो दोस्तों, हम जिस प्रकार से अपने तालाब में ये पीपी डाल रहे हैं, आप भी समय-समय पर उस पीपी को डाल करके मछली पालन के कार्य को सफल बनाएँ। और हम समय-समय पर आपको इस प्रकार की वीडियो लेके आते हैं और ताकि कहीं ना कहीं जो कन्फ्यूज़न्स होते हैं, जो कहीं ना कहीं शंका समाधान होते हैं, वो हो जाते हैं। तो ये हमारा तालाब है, ऊपर से हमने जाल भी लगा रखा है और यहाँ मछली पालन का काम चल रहा है। अगर आपको हमारे ये वीडियोस अच्छे लगते हैं और अगर आपके काम आते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट।